हेलो एवरीबन आज इस वीडियो लेक्षर देवेच मैं तानूं PSTCL पंजाब स्टेट ट्रांस्मिशन कॉर्पोरिशन लिम्टर दा एई दा पेपर सॉल्ड करवावाँ गा एई पेपर शेग स्ट दोजार इकिनु आसी एई पेपर फर्स्ट मल मौर्णिंग शिफ्ट वड़ा पेपर है ते जड़े स्टुडेंट्स ने टेलीग्राम दा चैनल नहीं जोइन कीता हो डिस्क्रिप्शन देवेच नहीं लिंक मिल जेगा टेलीग्राम दा चैनल जड़ावा ओ जोइन कारलें कि जो स्टुडेंट्स एक्जाम दी अग्यात प्राइचुन कारें उंथ है टे मटेडिनाड आप डेट करद रहीं ना पोस्ट हो थे कोई मोई मैं एक्जाम देना रहें अनो क्वास्टा नहीं इन रुड़ेंट्स ने जिन लेक्चर दे ये विदान्यू येदा भी लिंक वो डिस्क्रिप्शन देवेच ताव मिल जेगा ते आज दी इस वीडियो दे विच जड़े मैं question समझाए ने बहुत ही basic questions ने बहुत ही conceptual questions ने इस करके इस वीडियो नूँ लास्ट तक देखे हो ते सारे question case देख लिए उन्हों देख लिए समझ लिए ते स्टार करते हैं first question तो which is the largest non-conventional source of energy इन दे विच्चे नॉ किया वा वो largest source है largest non-conventional source of energy इन विच्च second question किया है इन विच्च दी विच्च आफ दी following heating method the heating is based on the ice care effect ठीक है ice care effect क्योंकि हुन तुह यह तुह देख सकते ice care effect ठीक है आई की यह current R की resistance ठीक है यह देविच फिर केजी heating आजेगी कर जिस्टन्स heating आजेगी क्योंकि जदों आप आप लार्ज क्रण्ट जड़ावा जामलों क्रण्ट जड़ावा हाई 50.70 degree 20.70 degree Celsius the number of significant figures are ठीक है एक figure दो figure 7 तेने figure तो जीरो चार figure मतलब यह दा अंसर की यह 4 ठीक है ए अंसर जड़ाए दा है correct answer which of the following lamp does not suffer from stroboscopic effect stroboscopic effect की हुन दाए वैसे पहलना आप एफेक्ट देख लिए एफेक्ट की हुन दाए कई बार की हुन दाए कि तो देखो को fan जड़ावा जड़ा जड़ा चाल दाए अपनी स्पीड ते चाल दाए ओधे लाइट फॉल करें खास करके केड़ी जड़ी फ्लोरसी एंट लेंप दिया तो की होएगा तान विद्दा लगेगा जड़ा रिवर्स कोम दापया जड़े मतलब विंग्ज ने ओर रिवर्स कोम ने स्टार्ट होगे ने जड़ो कोम दापय आपया उन्हों केंदे ने स्टॉबո्स कोपिक एफ़ेक्ट उन्हों के केन देने स्ट सुभ सकॉपिक एफेक्ट यह सिर्फ इंतकेंदेंडेसेंट लम्प देवेचनिय फ्रकिक अब पेस्ट्रॉबकें मरकरी वापर लेंप मलोजी ने लिया ओ wilt लेंप ने एनधा ना देवेचह हुएगा बस एए च thermal radiator thermal radiators हों देने next day if the induction motor is made to run at synchronous speed the value of slip will be and value of slip synchronal speed the rotor speed भी हो synchronous speed दे equal हो ठीक है slip आपा कर लेने ns minus on n divided by ns into 100 okay हुन इदे विखो के ns के दे equal वा n दे एक वले मैं की किता ns दी जगाते ns पूट करता हुन तो देखो 0 divided by ns की आजेगा 0 एदा मैं असले पर दी वैल्यू के नियों हो जेगी 0 हो जेगी next day 0 power factor method of an alternator is used to find its regulation ठीक है इन्हों आपा regulation find hold is regulation find कर नमास ते अपा जीरो पावर factor method जड़ा वा यूज कर दे हैं इन्हों general method भी कहीं देने है एक को और नाम है गाए इन्हों general method भी आख देने है ओके नेक्स्ट किया है what will be the self-inductance of the coil if an emf of one volt current is induced in it when the current flowing through it changes at the rate of five ampere per second ठीक है यह देविशा नुकिया given की यह given है का e e की यह voltage जड़ी induced हो रही है वोकि निया 1 volt l not l नहीं find करना है फिर di.dt जड़ा हो रहा है di.dt यह के देखके बढ़ा जेगा 5 ampere per second ओके होने फाइंड की करना है l find करना है इंडक्टर्स आपा कड़नी है e is equal to l di.dt होने फाइंड करना है simply आपा find की करना है l find करना है इस करके इदी जगा ते one put करो l किना है वो find करना है 0.5 ampere per second okay l नो इदे रहें दो 1 by 5 आजेगा किना आजेगा 0.2 h एक ही है self inductancy value इदा अंसर की है c find the average value of sinusoidal current it is peak value of its जड़ी पीक वेल्यू है गिया हो है 10 ampere मतलब आइम दी वेल्यू किना है आइम में है 10 ampere जैनू आइपी भी कैन दे आया है और आइपी ampere तो आपा करना किया average value average value कियों दिए आई आई अवी इस इक्वल तू 0.37 into I m 1.37 into 10 किना जेगा 6.37 ampere किना जेगा दी अंसर एदा हो जेगा next day a three phase induction motor has supply frequency 50 Hertz एफ लेह लिए बैन दी frequency when the rotor is stationary the frequency of the rotor current is यह देवे चापा rotor current the frequency find करनी है नालियों ने कहता जड़ा रोटर यह stationary हो रही है stand still जो तो stationary होएगा ठीक है एफ फ़र आपा फाइंड करनी है जो stationary होएगा ओधो एस दी वैल्यू की नहीं हो जागी एस दी वैल्यू जागी one F किना देता है वा 50 एक ना आ गया 50 Hertz ठीक है add stationary ठीक है जाना कहलो कि जो अधार नहीं मेल रोटर नहीं को मधा अंधा रोटर स्टेशनरी यह उतो रोटर विदी फ्रेक्वेंसी की नहीं होएगी 50 Hertz होएगी ओके यह दा की अंसरा यह का 50 Hertz विच ओधी फॉल्विंग इस दी एक्टिव ट्रांड्यूसर थर्मो कॉपल थर्मो कॉपल थर्मो कॉपल थर्मो कॉपल की इंदा है बेसिकली एक ना अब गिल्वैनो मीट्रे दो डिसीपने टू डिसीमलेर मैटल सुन दियाने दो वह रहो अपा और वाक वाक मैटल्स यूज कर देया एक नुआ अब बार दिया डीने डो यह लाग रलाग मैटल स्तियाने एक्टनो कोल यंक्शन दे रखाया एकनूं और जंस्ति रखाया अब ठीक है एदे नाड़ की यह टेंप्रेचर गेडियोंट ते नाड़ की एक्रन the pattern used to measure phase and frequency with a cathode ray oxyloscope CRO देवे जड़ आपना फेज दे फ्रिक्वेंसी पैटरन यूज कर दियां वो केड़ा पैटरन है लिजाजस्स पैटरन ठीक है लिजाजस्स पैटरन ओके C option A यह दी next is which of the following option is correct for the ideal transformer ideal transformer देवे जबना के वेह लिए के की उन्दी है के वन्दी है transformation ratio के वन्दी V2 divided by V1 I2 I1 divided by I2 and N1 N2 divided by N2 N1 sorry N2 divided by N1 हुन देखो आप पहली option में गलत होगी दूसरी भी गलत होगी ठीक है तो यह दी जड़ी साई ideal transformer देवेच वेखो न वी इन्हों आपा cross multiply करा लिए V1 into I1 okay is equal to V2 into I2 ठीक है यह दी जड़ी साई option होगी है DE नेक्स ते वीच स्पोर्ट ऑफ ओफ ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन है यह जीस लाइफ स्टील स्रक्चर देता यह अलूमिनियम अलॉय स्ट्रक्चर देता यह राग कॉंक्रीट पोल से देते यह ते वुड़न पोलस देते वह इना अन्दे वेच्च सब्तोकट लाइफ के दिए सब्तोकट लाइफ है गिया वुड़न पोलस नहीं और के सब्तोकट लाइफ के दिए वुड़न पोलस दिए next question है which of the following method used for finding voltage regulation of alternator was proposed by potier ठीक है केड़ा मेथोड वा जड़ा पोटीर ने प्रपोस किता है वोल्ड इस रेगुलेशन फाइन नमास थे ठीक है ओ मैथने जीरो पावर्फेक्टर मेथटड जीरो पावर-फेक्टर मैथटड ठीक है नेक्स डी सॉटीज ब्रिज इच यूज फर मायर्मेंट ऑफ इसा उ आ यूज इंड AI ऐसे फिर हो री आरक लूस झीडिय का घ्रक्टर चार्टर आपा ओज हुंस टुब खाइकर आya तो तू करदीए पर इसे ल्च गर्ट्री कर दीन स्जाइड यूज कर दे Шथ अवय जा। मोटर इजालेस फैस Io sur क्विकोज ठीक है जडी शाफट रोक डवर्य है आर्मेछर डॉरक रोदिन ऑन्द मीतें कार्द हो एक क्व रिच पूं पर है में क्यों रोटेशनल लॉसी सानगा यकर थे कहें रोक्तेशनल आघ रजिते क्वी रीचिनल लॉसीस में और क्व specially henna 100 sin 100 πt find the time period of the signal time period के लिए को लोंग आए 1 by f ठीक है हूं सानों f find करना ही पहेगी पहला ठीक है t is equal to 1 by f t is equal to 1 by f f की यह frequency हूं यह सी नों आपा compare करना है ठीक है omega t is equal to 100 πt क्लियर टीन टीकेंसल हूं में गादी वैलियों दिया 2 by f में गणुआ अपा 2 by f लिख दें यह कि आगया 100 पाई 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 आपाई कैंसल तू देना आल आपां 50 कैंसल अपना 100 कैंसल किता कि ना गया 50 आ गया 20 millisecond 20 millisecond ठीक है आजेगी 0.02 ते इन्हों आपां 20 millisecond भी लेख सकते हैं नेक्स्टेप विच अफ दी फॉल्विंग इस दी सिंपलेस्ट फॉर्म अफ टैरिफ इन्हों भी चुकेड़ा जड़ा मलो तरिफ बल्कुल सिंपल है वे सट्रेट मीटर रेट सट्रेट मीटर रेट यह सिरफ इन्ही आपां नर्जी कंस्यूम कार दे पह यह उदा ही डेपेंट्स पउन दी इन्पजिंगिं के ड़ल एच जिन्नी आपा के ड़ल एच में मलुव जिन्नी इन्रजी कंस्यूम किती ओदे साफ दिनल ही सनुभा दे अक्सीप अंग एल आएगा स्ट्रेट मीटर रीट देविच next in induction motor the condition for maximum Torq is condition for maximum Torqadden दिया जिदो आर्टू इक्वल हो जे स्लेप इन्टू रेक्टंस दे तो दों मैक्सिमम् टॉर्क जडिया ओ पैदा हूं दिया ओके यह ओप्शन जडिया और क्रेक्ट ऑप्शन है नेक्स्ट है इन थर्मल पार प्लांट फीडवाटर फार बॉइलर इस हीटर इन दी एकॉनमाइसर ठीक है एकॉनमाइसर देविचे फ्ल्यू गैसिस निकल दिया नहीं तो देना लिए जड़ा स्वड़ाव फीड़ वाट देने ठीक है यह फीड़ वाटर हीटर भी आजनता है ओके एकॉनमाइसर दा कम कि उन्दा पांप वाइलर देवेच पानी देना होंदा है उन्हों फ्ल्यू गर्म करना है इदिना कि यह जड़ा बॉइलर देवेच फ्यूल जड़ावा काट यूज होएगा रहर है नेक्ष्ट एप और जिस्ट्र इस रेटेड़ फार हंडड दों वन वाट डेर्मिन इस मेक्सिमाम वोल्टेज रेटी आप वोल्टेज रेटिंग करनी है वोल्टेज रेटिंग के दना कर सकते हैं पी के दिकलिंग अपन्द वी स्केर भाय आर्दे ठीक है अपन्ब voltage rating करनी है एक ही आजेगा PR और वी इकल टू अंडरूट PR ओके होने पी दी वैल्यू कि नहीं देती है 100 वन पी दी वैल्यू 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 कि नहीं है 100 ठीक है आर इस एकल टू 100 पी इकल टू 1 वाट एक ना कहा बी इस एकल टू अंडरूट 100 यह दी वैल्यू कि नहीं आजेगी 10 वोल्ट आजेगी यह ओप्शन जड़िया वो क्रेक्ट आप्शन नेक्स्ट ए इनना के थोडरे ट्यूब CRT हाइस्ट पॉजिटिव पोटेंचल इस अप् करते करते हैं कि पोस्ट डिफ्लेक्शन एसलेरेटिंग इन उड़ते करते हैं नेक्स्ट ए इन डीसी मोटर डी टॉर्क वीचीज अवेलेबल फार डूइंग उसफल वर्क इस कॉल्ड शाफ्ट टॉर्क ठीक है शाफ्ट और का अग्डे ने जड़े क्योंकि जड़ी शाफ कर दिए इस करके किया जड़ी डूइंग यूसुल वर्क जड़ी टॉर्क यूसुल वर्क कर दिए उन्हों शाफ्ट और का अग्डे नेक्स्ट टू मगनेटिक सर्केट्स हैविंग रिलक्टेंस एस वान एस टूर कनेक्टेड इन पैलल टोटल रिलक्टेंस ओफ दी सर्के वान्यदी एस टू वैल्यवे जिद्धां आम सिंप्ली वन वाइस ट आप टोटल रिक्टेंस करनीं कि आ गया वन वाइस वन प्लस वान वाई 150-0 सोच एस दी के दग्द आजेगा इन्हों क्रोस माल्डिपलाइ की ता है थे एसथी के दीक वला के लेहوب आगा इन्हों उल्ट करके लेहताँ संवां इंट्स सो डिवाइड बाइ एस भन प्लस मेफ्मट ठेकर और एस फन इंट्स दो divided by s1 plus s2 okay एदा जड़ा साही अंसर हो कि ये दी ये दी अप्शन जड़ा साही ये next a in dc generator the characteristics gives relation between the terminal voltage and the load current is called external characteristics is ये ये केंदे ने external characteristics okay एदी ऑप्शन जड़ी साही किए सी ऑप्शन साही है पावर इस मेज़र इन जाउल पर सेकंड जाउल पर सेकंड ओके होने दे विच्च किया अनर्जी के एक वलून दिए अनर्जी इस इकल टू जाउल केंदे हैं ठीक है और के डबलू एच भी इनू के दी दावा समझन दिगा ला एक ये टाइम ठीक है जेकर मन लोग के डबलू एच नू मैं एच देनाल डिवाइड करदा ओक ही बन गया कि लोग आउट मला पावर दा यूनेट बन गया उन्हें ये किए जाउल ए उपर लाए किए जाउल ए नेक्स्ट विच आफ दी फॉल्विंग बैलिंग प्रोसेस यूजर रोलर टाइप अलेक्टोड इदी साइब ऑप्षन है सीम वैल्डिंग सीम वैल्डिंग देवेच ना इस त्रीक एदे अलेक्ट्रोड उन देने जड़े के मूव कर देने ते एदे वेच ना जाब नू देता जैनता जिन्नु आपका वैल्ड करना है ठीक है दो होन्गे यह दे वीछ आपने ओन आपने टीर कर नहीं इन इना जाना ले नियों वैल्ड करिये नहीं ओके इनकी इंदने सीम वैल्डिंग रोलर ही आगा नहीं साइब ऑक यह सी ऑप्शन जडिये घ्रैइक प्रच ऑप्शन नेक्स्ट रिया टीन सवाइडल वोल्टेज एक्स्प्रेस्ट ऐज ए इस इकल टू टैन साइन हंडड़ पाईटी फाइंड़ पाईटी फाइंड इस वैली ओफ वोल्टेज़ आपा फैरीड की करनी है वीं करनी आपके ते एक यह साद एकोल Vm maximum जड़ी voltage एक टाइम जटता है आवा कि एस टाइम जटते आप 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 वोल्टेज दी वैल्यू फाइंड करनी है अफ्टरदी इस्टेंट आफ दीवोल्टेज जीरू ठ्क यहांड अफ्टरदी इस्टेन्ट दीवोल्टेज जीरू मैं अटोके इन्हों सिंप्ल्य कि गरांगे सेमिल तरिक्तालि आप इन्हों फींट करते हैं वह टाइम साट को गिवन है 100 टाइम किनना तता है आवा यह थे 100 पाई आजएगा टाइम है का वा टी इस इकल टू वन बाई 600 600 लादा जीरो देना जीरो कैंसल होगी है ठीक है यह बन बाई 6 आजएगा ठीक है 100 साइन पाई बाई 6 ठीक है और पाई दी वैलियों दी एक्सोसी डिग्री शेयर ना कराएं किनना रहे जिगा तीडिग्री आ गया ओके हंडर्ड साइन लेकिन आज़ेगा 30 डिग्री और 30 डिग्री साइन 30 डिग्री के दे एक्वल हुंदा है पॉइंट फाइफ दे बन बाई टू दें दाई इस करके कि आजएगा ई इस इकल टू हंडर्ड मुल्टिप्लाई बाई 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 तू कैंसल हो गया किना गया 50 एदा मला एदा सही अंसर की है यह ओप्शन जडी बिल्कुल सही है ओके नेक्स्ट ए अफॉर पूल थ्री फेज इंडक्शन मोटर अप्रेट्स फ्रॉम और 50 हर्ट्स अप्लाई फाइंड दी स्पीड ऑफार रोटर इस दी स्लिप इस जीरो पॉइंट जीरो फाइंड की करना पर स्पीड करनी रोटर दी फाइंड उत्तों सब तो पहला सवान वेनस करना पाएगा एनस के देख वड़ा आ गया 120 F divided by P 120 F किना 50 P किना है फोर ओके किना आजएगा 1500 1500 और पिम आ गया नेक्स आप मांट रोटर स्पीड फाइंड करनी है स्पीड फोटर होकि आजएगा ns 1-s एस एनस दी वैल्यू किनी है 1500 1-0.06 एक ना आजएगा पंदरशी का 90 यगा पंदरहां सो माइनस नबबे यह आजे कर चौदां सो दास रपियां एधा सही अंसर कि यह चौदां सो दास रपियां नेक्स से illumination is measured in illumination अपां केच मेर करते हैं ठीक है इनों करते हैं lumens per meter square per square meter lumens per square meter okay और लक्स और लक्स ये दी जागा दे लक्स भी लिखांदा तौम ही तोड़ा अंसर ठीक सी ठीक है येदा की अंसर आएगा D नेक्सटन आटर आल्टर रॉल्टर्नेटर्स एल्टर्नेटर्स हैं इन्हीं रेटिंग मेगवाट्री इस हैव् टूप्त विढूब वार्टर बिदॉर्ट बोल्गंधर अंदेगें कॉल्ड में पानी जड़ा वाओ फ्लो कर वाएजनता कूली को लिक्वड फ्लो कर आया कर दा ते ओ फिर कूलिंग जड़ी क्या लोगी एक्स्टेक्ट करके बाहर लाया हूंदा है फिर थंडा पाणी अंदर चल ज़ेगा इस तीक के दनाल ओ आल्टरनेटर जड़े कूल हूं देने जड़े अल्टरनेटर दे अंदर ला जड़े टेंपरेचर उनों मेंटेन कीता जन्दा है ते ओ केस रेटिंग तो कहलो के केस रेटिंग देने ओ यार मेगावार्ट दे मल हूंगे फिर ठीक है उत्थे अपाँ हो लो वाटर कूल्ड कंडेक्टर्स जड़े या यूज करांग नेक्स्ट एप वीच आफ दी फॉल्विंग इंस्ट्रुमेंट कैन डिरेक्टली मैजर थी प्रेशर बॉर्डन ट्यूब ठीक है बॉर्डन ट्यूब बाद ड्रेक्टली कर दिया प्रेशर नों महिर कर दिया ठीक है यह दिविज पाइरोमेटर जड़ावा ओ टेंपरेचर ट्यूब नेक्स्ट ए लूप विच डाज नॉट कंटेंस अनी अदर लूप विदिन विद इस काल्ड मैश मैश दे वे चहूर लूप नियों सब्सक्राइब ठीक है जिदा स्पोस करो किया दो एक सरकेट है मिरको ठीक है यह सोर से लगाता मैं ते आं मैश है अभी मैश ही ठीक है एदे बिच लूप है ठीक है मतलब एट एलिमेंटरी लूप होंदा है इस तो शोटा लूप नहीं हो सकता है ओके लूप जड़ा इन्हों आपा लूप कह सकते हैं आदे को ए आई बान ने ए आई टू क्या लो थे ए आई क्या लो ओके इस यह आप्शन की है बी मेश अब डूप मेटर रीड थवंटी फाइफ पॉइंट थिफॉर वाट्स धी अब्सलीट एरर इन दी मेजरमेंट इस माइनस पॉइंट एलैमन वाट्स डेटर्मीन इश डेटर्मीन दी ट्रू वैल्यू जां वैल्यू यहां बैल्यू ओक ठीक है actual true value जड़ी है वो find करनी है सब तो पहला measured value कि नहीं है measured value यह गिया पच्ची पॉइंट चॉंगती वाट वाट वाट्स ओके दैन एप्सुल्यूट एरर किनी है एप्सुल्यूट एरर है गिये माइनस पॉइंट बन बन वाट यह भी वाट से वेची होएगी ओके दन एप्सुल्यूट एरर के दीक विल हूं दी है एप्सुल्यूट एरर इस एक्वल तो measured value minus true value measured value minus true value true value ओके हुन true value के देएक्वल आगी true value आपा find करनी है true value is equal to 25.34 माइनस ते अभी माइनस चीया क्योंको एरर रोदर चल गी है ना ते माइनस थी हो जागी पॉइंट 1-1 यह भी माइनस यह ठीक है यहां पंजी पॉइंट चौंगती प्लस लेम यह कि ना जेगा पंजी पॉइंट पंजत ताली ठीक है कि ना गया पंजी कीपॉंट पंजतालीए ती सही ऑप्शन किये सी ओप्शन सी ओके नेक्स्ट है इन ऐंड़क्शन टाइब नरजी मीटर्स नाइदर प्रेश्यर कॉईल, नॉर क्रंट कॉइल is कर दिया opens नेटों मूव कर लिया है ओके नेक्स्ट ये फाइंड दी क्रण्ट आई इन दी सर्केट शॉन ब्लो ठीकर से जड़ा अपां इदे विच की फाइंड करना है कि क्रण्ट आई दी वैल्यू अपां फाइंड करनी है सबतों पहला की करांगे यह दोनों पैरलर चने यह अपां फाइंड कर लेने हैं यह कि आजएगा आर्टी इदी एक्विलेंट रिजिस्टन्स फाइंड कर लिए यह किना आजएगा 40 इंटू 60 40 प्लास 60 ओके यह आगया चवी सो डिवाइड़ बाई 100 किन्नी आजगी चवी ओम को के साड़कों सर्केट की बने यह जिदो आपर रीड रा किता फूर वोल्ट सोड़ा ओम डिवाइड़ बाई चवी ओम होने सीरीज दे वेच ने सो इननों दो मनों प्लास करदांगे आपका यह कि सर्केट फिर जे मैं रीड रा नेक्स्ट करदां सर्केट ते की मेर कोल आजएगा यह आजएगी 40 ओम यह कि यह 4 वोल्ट ते वी इस इकल टू आई आर आई इस इकल टू इस इकल टू वी बाई आर ओके और वी किन्ना है वी दी वैल्यू है यह 4 ते आर किन्नी है 40 किन्ना जेगा 0.1 एंपिर ठीक है इदी ऑप्शन किए यह सी ऑप्शन जड़ी बिल्कुल सही ऑप्शन है नेक्स्ट है इन मगनेटिक सर्केट अंपिर टॉर्ण इस दी उनिट ऑफ मगनेटो मोटी फोर्स ठीक है MMF नू केंदे मगनेटो मोटी फोर्स यह के देक विकल लूं दिया एन इंटू आई दे अनु आपर टी कहता है एक यह साड़ आई गी है एंपियर टॉर्ण ठीक है एटी नेक्स्ट किये इन थर्मल पार प्लांट समाल पीसे ऑफ कोल मस्ट भी कर्मोर्टर इंटू फाइन पाउड़ पार्टिकल्स इस फंक्षन इस प्रफॉर्म्ट भाई कोल पलवे राइजर की करदा वा के जड़े मतलब कोल उंदान उन बिल्कुल कैलो के समाल फाइन पार्टिकल्स दे विच कि नुमोर्ट करदा है नेक्स्ट है विच इस विच अफ दी फॉल्विंग टैरिफ इस थ्री पार्ट टैरिफ यह गार्ट दोहर्टी रेट थ्री पार्ट दा मतलब किया ए बी इंटू के डबलू प्लास सी इंटू के डबलू ह एक ही यह फिक्स चार्ज़ बी की है मैक्सिमम डिमांड ठीक है मैक मैक्सिमम डिमांड दिया चार्ज़ पहने है पर किलोवाट मैक्सिमम डिमांड एक ही यह अनर्जी कंस्यूम्ड अनर्जी कंस्यूम्ड ओके यह थ्री पार्ट टैरिफ यह इनू के इंटेन नेक्स्ट ए रिलेटिव परमेबिल्टी आफ नॉन मगनेटिक माटीरियल इस नॉन मगनेटिक माटीरियल कि यह साधा वुड गलास कॉपर ऐलुमीनियम एड्सेक्टर ठीके यह यह थिन नॉन मगनेटिक माटीरियल ओके यह थिन रेटिप अपनी केलोगे की उन दिये वन दे क्रीब उन दिये okay which of the following element is not found in the hydro electric power plant superheater is dispel ways when they are conduits and in the h nature power plant but Randy and the superheater thermal power plant use saturated steam superheater steam next day for a specific atom atomic weight ठीक है अटॉमिक बेट दो आपा एदिनाल दिनोड करते हैं किलना आ गया 108 ठीक है एंड दी अटॉमिक नंबर अटॉमिक नंबर किलना है अटॉमिक नंबर किलना है 47 तो महीं आप अगे नंबर अटॉमिक नंबर अबानर तर निंजिव तर आपन लिगान करने नूट्रैट से तक नंबर ओफ न्यूब एंट्रान्थ्सक्राइश छे का एदा सएकल जड़िए सई आप्शिन है नेक्स ए फार दी सर्केट शॉन बिलोव फाइंड दी क्रंट आई नोट होने देवेच की करांगे आपके सी एल जड़ा वो अपलाई करांगे ठीक है अब आप अपलाई की एल किर्शोफ करंटला एट पॉइंट एट पॉइंट एट पॉइंट एट पॉइंट एट इस पॉइंट जोते आप अपलाई करांगे की आजेगा साथ औको आई नोट ठीक है आई नोट जा रहे है ना इस एक्वल टू जिरो पॉइंट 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 फाइफ किना आजेगा 6A ठीक है किना अंसर भी आजेगा 6A ठीक है आई नोट दी बैल्यू के निया 6A विच यह तर्मार्प्लांट विच आफ दी फॉ लिँग इस न्ट आव अ मेकैनिकल ड्राब्त ठीक है यह दे विच कीया चिमनी श्लोल्ड अमेकैनिकल झॉप्त रह तो पंड़ अरि अर्डिफिशिल आइगी थे विच थी. हновさん मिलाडो हो के इंडू सब्सक्राश्राम॥ bats last Kin Archive क्हांनि के saved Dragon iivos by segunda चरह डरॉक्तली होंद ढ़नाी तक मले सब्सक्राइबंड़ अंदा यृप करने देड़े दस्ट जड़े मदव पार्टिकल प्रोडक्ट से ने ठीक है उन्नों रिमूफ करना होंदा है आफ्टर कंबस्टिन ओके और सिनुसाइडर वोल्टेज इस रिप्रेजेंटेड बाइन एक्वेश्टिन E is equal to 314 sin 40 pi t find the angular velocity angular velocity omega t is equal to 45 omega t दुना नू करता ठीक है एक है एक ही बाश गया साड़ को 40 pi 40 pi जड़ा उसादा अंसर है बी अंसर है रेडियन पर सेकंड जड़ा उसादा यूनट है अंग्लर ब्लॉस्टी जा ओके 45 रेडियन पर सेकंड next which of the following is a conventional source of energy fossil fuel coal बगएरा ठीक है पत्थर राट्टी बालन के इन्देनों ठीक है पत्थर राट्टी बालन okay fossil fuel next a three phase induction motor has six stator poles if supply frequency is 50 hertz find this in chrono speed ns is equal to 120f divided by p 120f 50 pole किने 6 किना जेगा शेयर divided by 6 एक ना गया एक कहिया ठीक है एक कहिया रार्पीम जड़ावा साड़ा अंसर होएगा okay the resistivity of dash increases with increase in temperatures होने देखो copper conducting material है माइका ग्लास ते रबड जड़े हो इंसलेटिंग मटीरियल है ओके एदा सही अंसर किये copper copper उन दावा पॉजिटीव टेंपरेचर कोफिशेंट ओफ रिजिस्टन्स ठीक है conductors have conductors have positive temperature coefficient of resistance के टेंपरेचर वदन दे नाड रिजिस्टन्स ही बदेगी ते जड़े इंसुलेटिंग ते समिकनुक्टिंग मटीरियल हुन देने उन एक्टिव तेमपरेचर कोफिशेंट ओफ रिजिस्टन्स ही तेमपरेचर वदन दे नाड उनने दे रिजिस्टन्स हा उकटेगी नेक्स्टे टू कोईल्स हैविंग सल्फ इंडेक्टन्स ओफ ट्वंटी एच और फाइफ एच और टाइटली कपल्ड फॉइंड दी मैक्समुम वैल्यू अफ म्यूचल इंडेक्टन्स बट्वीन दी कोईल इस फॉर्मूला गें दा एम इस इकल टू के ल 1 इंटू ल 2 हुन के अपां 1 लवागे क्योंक met maximum अपां विखनी जन्या म्यूचल इंडेक्टन्स के इननी है इस करके के दी टी वैलिवान गरती है एमी इसडिकल्टो ल वान के ने है i1 और 10 टॉ इस इकल तो 10H, ठीक है, mutual inductance के नहीं है, 10H, next है find current I2, आप हाँ value find करने है, in the following circuit, in the following circuit, ओके, एक इस तरहा find करांगे, 36, equation आप हला आती है, 36 is equal to 2I1 plus 12I1 minus I2, क्योंकि इनने दोने directional लागे लागे, plus 4I1, similarly, 24 दिता है, यह भी किनना आजेगा, 3I2 plus 12I2 minus I1 plus 9I2, okay, आए equation 1 ने, आए equation 2 है, इनने दोने equations नों solve करके साथ गोगी आजेगा, 0A आजेगा, okay, I2 दी value के दे, एक को लाजेगी, 0, next है, in synchronous motor, minimum armature front correspondence to, unity power factor, okay, C है the option, unity power factor होएगा, तो minimum synchronous current armature current होएगा, synchronous motor देच, okay, next day, which of the following signal is usually used as time-based signal in CRO, साथ उत्स signal, ठीक है, साथ उत्स signal जड़ा वह उ यूज कर दें, आप हां, का दे बास्ते, time-based signal बास्ते, ठीक है, next day, a capacitor of capacitance, 0.25 microfarad is charged to a voltage, 50 volt, find the charge on a capacitor, in the formula, the Q is equal to capacitance into voltage, capacitance के निया, into 10 raised the power minus 6, क्योंको micro दा मतलब होँ दावा, 10 raised the power minus 6 into 50, okay, ते ए वैल्यू साथ यूज के नहीं आजेगी, 12.5 micro coulomb, coulomb is a unit charge दा, के अप्शन की है, B, next day, a source, DC source 10 volt with internal resistance of 3 ohm is connected to a resistor RL, maximum transfer of power from a source to load takes place when RL is equal to, RL equals के दे होएगी, ठीक है, लोडर जिस्टन्स के दे इकवल होएगी, तो हमनों पताए कि जदों internal resistance equal होएगी लोडर जिस्टन्स दे, उदों maximum power transfer होएगी, होने internal resistance force दी के निये 3, यह ता मतलब RL भी के निये 3, यह दी direct option, correct option के दिये, ए, ठीक है, 3 ohm answer होएगी, यह तक सही है, next, in thermal power plant, dash is a heat exchanger, which heat is transferred to saturated steam to increase the, its temperature, okay, okay, डाए, D option है, ठीक है, एक ही करता है, जिदी saturated steam होएगी, saturated steam होएगी, वेट steam, ठीक है, इन्हों heat करना वासते है, ठीक है, temperature होदा वदान वासते है, अपा यूज कर देया, superheater, next, in alternator, if the coil span falls short of full pitch, by an electrical angle, alpha, then the pitch factors, pitch factor is equal to, cos alpha by 2, okay, एप्शन जडिया, एक है, प्रक्ट ऑच्ट ऑच्ट ए, next day which of the following is wrong for an ideal transformer कि ये बी option ठीक है it has considerable i square r losses क्योंकि ideal transformer दे विच दे लॉसी नहीं होंदा सो जडी बी या ओ रहूंग है रॉंग स्टेटमेंट है इनना फू चारे options दे विच ठीक है फिर क्रेक्ट option के डिये बी ये it has considerable i square r losses next in series resonance circuit the maximum current is 100 ampere what will be the current at upper or lower cutoff frequency okay अपा current find करना मा अपर और lower cutoff frequency ठीक है ये किया मैक्सिमम हुन दिये frequency क्यालो ओके एफ नॉट एफ नॉट एफ वन लूवर cutoff frequency f2 upper cutoff frequency ठीक है आजड़ पॉइंट मीट कर दा ये के दी को लोंदा सब्सक्राइब मैक्सिमम क्रंट divided by android 2 एा किये आए एम मैक्सिमम क्रंट उट अपन चाहिदा किये lower जापर देते frequency आप फाइंड करना है क्रंड फाइंड करना स्वरी एक दीक वह आ जेगा I am divided by and root 2 100 and root 2 एक नागया 70.7 Ampere 70.7 Ampere ओके इदी ऑप्शन की यह D next which of the following characteristics is not desirable in measuring instruments drift ठीक बाकी जड़े हो जुरूरी क्रेक्टर स्टिक्स इज ने ठीक है बाकी desirable characteristics ने जड़ा वह अपना option टाड़ी बिल्कुल सही है ते जड़ा पेपर सौल करवाया है चो टेकनिकल पॉर्शन ही में कला कवर करवाया है सो तूसे यह प्रैक्टिस कर लेओ क्वेश्चन काफी सब्खे यह स्ट्यू लेवल देते है नहीं सी कई कोश्चन इस ते बिल्कुल यह सान ही यह तना रोते टाफ जड़ा जईदा पेपर सी ओके स्टूडेंट थैंक्यू